हलो फ्रेंड्स मैं हूँ मितलेविस कुमार और आपका स्वागत करता हूँ उदित पार्मिसी के यूट्यूब चैनल पर तो कैसे हैं आप सभी लोग आसा करता हूँ अच्छे होंगे स्वस्त होंगे और मस्क होंगे आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं डी फार्मा सकेंड यर का सब्जेक्ट है फार्माकोलोजी जिसका चेप्टर नमबर वन है जेनरल फार्माकोलोजी जिसमें कि आपको रूट ऑफ ड्रग एडिमिनिस्ट्रेशन पढ़ना है तो आज हम लोग इस टॉपिक को सुरुवात करते हैं एक ही क्लास में तो यह स क्लासेज आएंगी तो यह हमारा पार्ट वन है जिसमें कि हम लोग बेसिकली समझेंगे कि आखिर कितने प्रकार का रूट होता है ड्रग एडिमिनिस्ट्रेशन के लिए अगर आपको नहीं समझ में आ रहोगो तो बेसिक पहले टॉपिक को ही समझते हैं कि रूट क्या होता है ड्रग एडिमिनिस्ट्रेशन क्या होता है तो ड्रग एडिमिनिस्ट्रेशन का मतलब है कि ड्रग मतलब को आप जान रहे हैं यानि कि मेडिशीन दवा को आप बॉड़ी में किस प्रकार से ले रहे हैं उस विधी को ड्रग एडिमिनिस्ट्रेशन कहते हैं जैसे कि आप द लगाते हैं कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो इनहेल कर लेते हैं या फिर कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिसको की रेक्टल से दिया जाता है तो ड्रग का मतलब है कि आप बॉडी में ड्रग को किस प्रकार से ले रहे हैं उस प्रोसेस को ड्रग कहते हैं और रूट मतलब अलग-अलग बात अलग-अलग रास्ते किस रास्ते के द्वारा आप बॉडी में ड्रग को एंटर करा रहे हैं तो इसके बारे म को ध्यान में रखते हुए मैं इस topics related जो MCQs पूछे जाते हैं अलग-अलग पामा competitive exam में वह भी मैं देने वाला हूँ और आप यदि सही से ध्यान से इस लेक्चर को देखेंगे तो वह question आप खुद कर ले देखेंगे ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं आज के इस topic को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहले तो मैं बोलूँगा वाट्स आप चैनल को जरूर जोइन कर लें description में लिंक है जहां और एक वीडियो का notification में टाइमली डालता हूं प्लस जितने भी news notification रिजल्ट अपडेट जो भी होना होगा सबसे पहले वाट्स आप चैनल पे जाएगा क्योंकि यहां पर टेक्स्ट के फॉमेट में नोटिफिकेशन पर अच्छे तरीके से जाता है क्योंकि नोटिफिकेशन के मामले में सब अच्छा वाट्स आप है तो वाट्स आप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है जरूर से जरूर जोइन कर लीजिए और बाकी जो लोग हमारे साथ किसी तरीके से इंट्रेस्टिंग वे में पूरा सकेंड यर पढ़ना चाहते हैं और साथ साथ एक्जेट एक्जाम की तेयारी करना चाहते हैं तो डी फर्मा सकेंड यर का न्यू बैच दो अजर पचीस जिसमें की लाइव क्लासे जो सुरूर से स्टार्ट कर दी गई है तो जरूर से आपको डाउनलोड कीजिए और सकेंडियर के कोर्स को जोईन करके बेली लाइव रात के 9-10 मेरे साथ पढ़ना शुरू कीजिए जहां मैं अभी फार्मकोलोजी पढ़ा रहा हूं बहुत इंट्रेस्टिंग में ठीक है तो चलिए हम अपने टॉपिक पर आते हैं आज का हमारा की रास्ता पाथवे अलग अलग पाथवे हो सकता है तो वही चीज़े लिख रहा है कि यह एक रास्ता है जिसके द्वारा आपके बॉड़ी में किस प्रकार से ड्रग को एंटर कर रहे हैं वह उसी चीज़ को अब लोग रूट अब बेसिकली अलग अलग रूट होता है एं इन चीज़ों को समझने के लिए आपको एक और क्लासिफिकेशन में पहले बताता हूं इससे बहुत ज़्यदा बनते हैं तो पहले यह वाला क्लासिफिकेशन समझें ठीक है कि अगर रूट अफ ड्रग एड्मिनिस्ट्रेशन का क्लासिफिकेशन है तो मेंली दो प्रकार का रखा गया है एक रखा गया है सिस्टैमिक और एक रखा गया है लोकल अब सिस्टैमिक क्या होता है लोकल क्या होता है इन चीज़ों को समझें तो सिस्टैमिक में वह रूट ऑफ ड्रेग में अड्मिनिस्ट्रेशन आते हैं जिसके द्वारा आप दवा जो खाएंगे वह कह यहीं न चाहिए आपके बॉड़े कंटल मि जाएगा यानि कि सिर्कुलेशन कहने का मतलब कि वह ना कहीब लट में जाएगा फिर वह काम करेगा पहले आप खाएंगे और फिर उन्यक्स यह था से लेंगे तो अगर वह बलट में जाएगा तो वह सिस्टेमिक क्लासिफिकेशन में आ जाएगा अगर वह ब्लड में न जा करके डिरेक्टली ऐसे ही काम कर गया तो वह लोकल नहीं समझ में आया मैं समझाता हूँ जैसे आप यहीं जान लो कि अगर आप कोई क्रीम लगाते हो यह ओइंटमेंट लगाते हो आपको कहीं जल गया या फिर फंगल इन्फेक्शन वगार तो उसको लोकल रूट कह देंगे ठीक है जैसे कि आपके टॉपिकल वगरा हो गया टॉपिकल कहने का मतलब हो गया कि सर्फेस पर जो यूज किये जाते हैं क्रीम ओइंट्मेंट लोसन यह सब चीज़ें ठीक है लेकिन अगर सिस्टैमिक की बात करें तो यह आपका दवा खाएंगे तो कहीं न कहीं बलड में ज जाएगा बलड में जाने के बाद अगर सर में डर्द है तो सर में जाएगा फिर वहां काम करेगा तो कहीं न कहीं वह बलड में पहले पहुंचेगा ठीक है तो सिस्टैमिक में आपका दो प्रकार का रूट होता है एक होता है एंटेरल और एक होता है परेंट्रल में डिरेक प्रीक्णों канал फिर या तो आप मशल्स में छोता है ऐसे इन्हेल किया जाता है ऐसे कुछ है आश्टमा के प्रस्ट में इन्हेल कराया जाता तो भी आपके किसी ने ब्लड में पहले जाता है फिर काम करता है फिर ट्रांस डर्मल पैचेज वगरा जो की स्कीन के ऊपर चिपका दिया तेरे द्याचेश्ज है ब्लड में आपका आजाता है जो की ब्लड में तो जाएगा लेकिन ड़रेक्ट नहीं जाएगा जैसे इंजेक्शन तो डारेक्ट प्लेट में चला गया लेकिन और रूट जैसे कि आप दवा खाएं और रूट मों के द्वारा खाएं तो सबसे पहले आपके स्टोमक में जाएगा और स्टोमक में वह डिसिंटिग्रेट होगा तूटेगा फिर उसके बाद वहां से अगर वहीं पर चीजें यह चीजें अब्जार्ब्स लाट में आगा ने की ना पेन होता है एंजाइना जिसको कहते है उसको रखा जाता है रखा जाता है जैसे कि आपका देख लेते हैं तो आपके मन में आपकी यह सवाल आ रहे हुए अलग अलग रूट की जरुवत ही क्या परी हम लोग जब ठीक था सबसे अच्छा धर्द भी नहीं होता है आपके नजरिये से अगर देखें पेसेंट के नजरिये से तो लोग औरल दवा खाना ज्यादा पसंद करता है अगर बात रहे इस उंदर नर्स है तो हम भी ले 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 लेकिन अगर बात कर लेंगी फिर अलग की जरुवत क्या पर देखो जब पेसेंट कंसियस है तब तो वह होगी तो आपको कहीं न कहीं इंजेक्शन देना पड़ेगा अगर पेसेंट को अभी एमर्जेंसी यूज नहीं है तुरंत नहीं चाहिए ताइम चाहिए ठोड़ दिंधर में भी करेगा तो को अगर अगर अब हम जैंसी पांच मिनेंट के अंदर असर करना चीए तो क्या आपको लगता है कि पास्परेट के अंदर काम करेगा नहीं वहां पर जाता है डिसिंटीग्रेट होता है फिर जागरे के काम करता है तो इंजेक्शन उस समय बहुत ज्यादा ज़रत होता है तो इस तरीके से आपको समझना पड़ेगा मालो अगर पेसेंट को लगातार वॉमि हो गया है तो आप अगर जो टॉपिकल चीज़ें यानि की क्रीम लगा कर काम हो सकता है तो इंजेक्शन क्यों लगाएंगे होता है तो अलग अलग सिच्वेशन होते हैं समस्याएं होती है उसके समदान के लिए अलग अलग रूट ड्रग एड्मिनिस्ट्रेशन कैसे कुछेगा कि बताओ भिया यह रूट है वो सिस्टैमिक के अंतरगत आता है या लोकल के अंतरगत आता है तो आप समझो कि अंतरगत कौन-कौन सा आता है औरल मुह के द्वारा सब्लिंग्वल जीव के नीचे रेक्टल यानि की आपके नस के द्वारा टेबलेट दिया जा तब यह तो यह कही कही पहले ब्लड में जाएगा तो इसके यह द की आंतरगत आगे समझे अघर फीर उसके बाद पर इंजेक्शन वगर आ जाता है तो इंजींशों के इंजेक्शन दिया जाता है चाहे वह इंक्रावेन उस 있나 लोकल यानी ब्लड में जाएगा यह क्या है लोकल जिसमें आपका क्रीम लोसन जेल आजाता है जो की सरफेस पर लगाते हैं तो पहले तो यह चीज़े समझ गए अब आपको समझना पड़ेगा कि कि आपको मैं बताता हूं कि कौन जादा असर करता है कौन सा जादा असर करता है जैसे कि अगर बात करें कि आप कोई ट्रग औरल रूट से खाते हैं तो आप अगर जो 100 mg का टैबलेट खा रहे हैं तो आपके ब्लड में पूरा का 100 mg तो वह जाएगा नहीं जाता है ठीक है कहीं नहीं 60-70 mg तक गया बहुत तो आगर आपको पूछा जाएगी सबसे ज्यादा मोस्ट एफेक्टिव कौन सा होता है पूरा एकदम बाइवलेबिलिटी हंड़ेट परशंट किसका है तो पेरेंटरल रूट तो आपको दो टर्म समझना पड़ेगा यहां पर तब मज़ा आएगा आगे पढ़ने में एक है वह भी समझाएंगे पहले आप एक बार और चीज़ों को देख लीजिए कि एंटेरल रूट एक बार फिर से बता रहा हूं एंटेरल रूट सिस्टैमिक सर्कुलेशन में आता है क्योंकि ब्लड में जाएगा जैसे ओरल सबलिंगॉल रेक्टल पेरेंटरल रूट यह भी सि सिस्टैमिक में आ जाएगा यह पहले concept लिए अब आपको दो चीज़े समझना है पूछा जाता है कि कि सबसे ज्यादा है या फिर किसका first pass metabolism सबसे ज्यादा है तो इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा हमको समझ देना पड़ेगा मैं आपको समझा देता हूं चलिए मेर अगर कोई person है माल लेते हैं कि यह आपका स्टोमक है यह आपका स्टोमक है कोई अगर माल लोक यहाँ पर कोई भी tablet खाया कोई भी tablet खाया को द्धी तो कितना परसेंट या फिर कितना अमाउंट ओफ ड्रग बिना किसी चेंज के अंचेंज फॉर्म में ब्लड तक पहुंचा उस अमाउंट को बायो अवलेबिलिटी कहते हैं उस चीज़ को क्या कहते हैं बायो अवलेबिलिटी कहते हैं तो आप सोच रहे होगे सर यहां 40% जो गया तो आखिर गया कहा तो वह भी आपको समझाएंगे पहले यह समझे अगर और रूट से ले रहे हैं तो कहीं न कहीं वह पेट में गया उसके बाद ब्लड में जाएगा तो आपका 40% गयब हो जाता है ठीक है वह पहले बिना एक्संस हो कि यहीं के त्वारा या कहीं के द है कि वह खराब नहीं करने के लिए जो अंचेंज फॉर्म एक दम प्योड आया ब्लड में उसको आपसे सवाल पूछता हूं बताओ और रूट का बादा बता तो आप जवाब देंगे कि सर और रूट का कम होगा क्यों क्यों कि वह पेट में आता है फिर ब्लड में जाता है लेकिना अगर जो हम अगर देख लिया जाए और एक तब लिख दिये और एक तरह नहीं सब्सक्राइब अंचाना अगर तो आप अगर जो 10 ml इंजेक्षन जबसे कम होता है क्यूंकि यहां पर आपकी बन में क्या दो पर यह जो 40% का concept है ना यही है first-past metabolism में खतम होगा जाता है अब आपको समझेना first-past metabolism क्या होता है आप बार-बार बोल रहा है first-past metabolism तो देखो जब भी आप दवा खाते हैं तो वो दवा कहां जाता है वो दवा सबसे पहले पेट में जाएगा और पेट में जाने के बाद व सब्सक्राइब कर दिया लेकिन पूरे को नहीं करता है अगर एमगी को माल दालो metabolize कर दिया मेटबोलाइज कर दिया और 60% जो था 60 इमजी उसको ब्लड में भेज दिया ताकि बॉडि में काम करें तो जो यह 40% है उसी को मेटाबोलिजम कहेंगे के लीवर में जा करके हो गया तो ड्रग का वह पार्ट जो बीना आपका पेट में आएगा अगर डिरेक्टली हम ब्लड में डाल दियें तो लिवर में क्यों जायाएगा तो आप से सवाल यह पुझा जाएगा कि बताओ भिया, फर्स्ट पास मेटाबोलिजम औरल रूट में सबसे जादा होता है. क्यों कि oral root में पेट में आएगा फिर लिवर में जाएगा फिर उसके बाद आपका blood में जाएगा लेकिन अगर intravenous root की बात करेंगे तो intravenous root में क्या होगा blood direct जो drug heterically blood में आगया तो वो avoid करता है first pass metabolism को first pass metabolism में जाएगा ही नहीं बाकि first pass metabolism और bioavailability को अभी और मैं समझाने वाला हूं रहां से सुनिएगा अब definition के मात्य है ठीक है देखो यह चीज़े को समझने में समय लगेगा लेकिन अगर आप समझ जाएंगे तो बहुत जिली भर फार्मकोलोजी जब भी पढ़ेंगे तो बहुत काम आएगा ठीक है द दिफाइंड एज मीजर और रेट एंड अमाउंट ऑफ ड्रग विच रिचेज दा सिस्टेमिक सर्कुलेशन यानि ब्लड में जाएगा अंचेंजड यानि की बीना किसी चेंज पॉर में प्योर फॉर में जैसे अगर कोई स्टोमक है यहां पे मालों स्टोमक है और यहां प होगी 60% अब फिर्ष्ट पास मेटाबोलीजन मैंने बताया कि जब कोई ठ्रग खाता है तो आपके पेट में गया और पेट में जाने के बाद वहां पे एब्जॉर्ब होता है एब्जॉर्ब्लड में अब्जॉर्ब होने के बाद सबसे पहले वह लीवर में जाएगा ताक तो इमाउंट पद्रग वह का मात्रा गया और पहले किड्नी के द्वारा जांगे बाहर निकल गया तो उसको कह देते हैं जो कि विना निकल गया उसको साथ वो ब्लड में गया काम किया तो अब आपसे सवाल पूछा जाएगा कि बताओ भीया सबसे ज़्यादा बायो किसकी होती है तो कहीं न कहीं इंटरा वेनस रूट की क्यों क्योंकि यहां पर ब्लड डालेंगे इन्जेक्षन डालेंगे पूरा का पूरा मात्रा सीधा ब्लड में जाएगा Gunung इंट्राबेनस। में अगर 5 mm ना रहा ले तो पांचका 500 m सबसे जद्जादा बाइविलिटी इंट्राब्येनस का होता है देकिन अगर बात करें Bien tabii जो सबसे ज Państ människ 투 सबसे ज़्यादा होता है औरल रूट का सब्सक्राइब को बाकि आप से कुछ क्वेश्चन की बारी आई तो आप क्वेश्चन बनाके दिखाई एक था ना बहुत है ऑल आर लोकल लेकिन अगर बात करें औरल रूट तो यह सिस्टेमिक में आता है क्योंकि खाना खाएंगे तो यह जाएगा पहले तो ब्लेड में जाएगा तो ब्लेड में गया ना तो यह और रूट हो जाएगा अब दूसरा आपसे है मैक्सिमम फस्ट पास मेटाबोलीजमी इस सीन 24 बाइविच रूट है ना सबसे जादा प्रेश्ट पास Metabolisam किसमें होता है इंट्रवेनस में या INTRAATRIAL में यया Swordow तो फस्ट पास मेटाबोलिजम सबसे ज़्यादा उसमें जाएगा तो वहां से अब्जॉर्ब करके लिवर में जाता है और ड्रक का कुछ पार्ट के गदे बिना काम किये वहीं से निकल जाता है तो सबसे ज़्यादा और रूट का हो जाता है नेक्स्ट कोशन है पेरेंट्रल एड्मिनिस्ट्रेशन यानि की इन्जेक्शन वाला आगर बात करें तो कि इसके लेकर के कौन सा सही है कैन नॉट भी यूजड विद अनकंसियस पेसेंट तो क्या यूज नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं अंकंसियस पेसेंट में ही तो इंजेक्शन का यूज होता है यह अप्शन गलत हो गया जेनरली रिजल्ट्स इन लेस्ट डोजेज दैन और अडमिशन गलत बात बहिए औरल में लेस्ट एक्टूरेशी होता है क्योंकि जो पेरेंट्रल है वो जितना यहां पर क्या बोल रहा है यहां पर क्या बोल रहा है यहां पहले ब्लेट में जाएगा और यह भी ऑप्शन गलत है इसा नहीं है यह बहुत ज्यादा यहां पर होगा यहां पर यूजफुल फोर अपर यहां पर यूज़फुल फोर अच्छा होता है और आप यूज़टी से थ्रूब फॉल्वाइग रूट इस मोस्ट लाइक्लिट वी सबजेक्टकिट टूवर्श्ट पास मेटाबॉलीजम् यानि की बताओ कौन सा ऐसा ड तो जाएगा ही जाएगा सब्लिंग्वुल जीव के नीचे रखते हैं जीव के नीचे रखते रखते हैं तो यहीं पर अप्ज्वर्ब हो जाता है डिरेक्ली ब्लेड में चले जाता है तो कह ciao प्रकार से आपको मैंने क्वेशन कराएं अगर आप पूरी तरीके से अच्छे तरीके से हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो हमारे साथ अगर जोड़ते हैं तो हम आपको इस बात की देते हैं बहुत आसान लेंग्वेज में चीजों को समझाएंगे रिकॉर्डड वीडियो लेक्षर आपको सबसे पहले पूरा दुले वज का प्रोवाइड करेंगे डेली लाइव क्लासेज रात के नौ से दस चलती हैं प्लस ई-बुक पीडियेफ नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाता है चैप्टर वाइज कंप्लीट होने के बाद एकसरसाइज और आपको पता है कि मैं जब भी पढ़ाता हूं तो उसके साथ एंसी क्यू भी कराता हूं और आपका टेस्ट भी लूँगा ठाकि आप एग्जेड एग्जाम के लिए अभी से प्रिपेर हो सकें एकदम कं कर लिए और पीडियेफ वगरा एप पर मिलता है इन सारी चीज़ों का यह हमारा कोर्स है सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी अभी कूपन कोड़ है पटापट अप्लाई कर दीजिए और अगर आप बुक चाहते हैं तो हमारे साथ आप पर बुक लो भी ऑडर कर सकते हैं और एंब El ago आपको क्या करना पड़ेगा फरी चीज़ें आपको प्रवाइक की जाएंगी बहुत अच्छी तरीके से ओर को अगर कोई समस्या होता है पेमین्ट एर शुर आप इस नंबर पर कॉल कीजेगा сुभा 8 से सांबके 6 वज कीज़ेगा अगर चीज़े समझने आई होंगी पसंद आई होंगी तो आपका हर एक लाइक हर एक कमेंट मेरे लिए काफी मॉटिवेटिव होगा है ठीक है और भी बहतर कंटेंट लाने के लिए चीज़ेंचे एप्रीसीट करते हैं चलिए मिलते हैं नेक्ष लेक्शर में तक